नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल डीजी टी यानी देशी गपरू टैग में दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं एक नया टीवी खरीदना लेकिन ऐसे में आपके पास है बहुत बला कन्फूजन की बहुत एलसीडी खरीदें या एलेडी खरी वह होती है लिक्विड क्रिस्टल डिस्पले यह एक फ्लैड पैनल डिस्पले होता है इसकी स्क्रीन लाइट को रोकने या गोजरने देने के लिए लिक्विड क्रिस्टल की लाइट मोडिलिंग गुडों का इस्तिमाल करता है इन में से हर एक क्रिस्टल इमेज का छोटा सा टुकडा त्यार करता है जब इन में मौझूद सभी crystal एक साथ मिल जाते हैं तो हमें एक बड़ी सी image देखने को मिल जाती है crystal को आम तोर पर हम pixel भी कहते हैं लेकिन normal TV के मुकाबले यह कम बिजली की खपद भी करता है भी अगर बात करें LED की तो यह जो LED होती है उसके अगर फुल फॉर्म देंगे तो वह होती है light emitting diode इसकी बनावट भी LCD screen की तरह ही होती है लेकिन LCD और LED की जो कारे करने का तरीका है वो अलग-अलग होता है यह fluorescent bulb की प्रकाशित होने की जगह light निकालने वाले डायोट से जलते हैं भले यह बल्ब तुलनात्मक रूप से छोटे होते हैं लेकिन भाई यह जो fluorescent bulb से अधिक शक्षम होते हैं यह screen के पीछे पाए जाते हैं जिससे brightness और darkness को अच्छे तरीके से स्क्रीन पर डिस्पले करने की मदद मिलती है तो यह तो हमने बात की LCD और LED की अब बात करते है LCD और LED के डिफ्रेंस की तो यहां पर जो सबसे पहला फरक निकल आता है वह यह कि भाई जो LCD है वो crystal वेस्ट का प्राम करती है अगर पिक्चर क्वैलिटी की बात करें तो LED की पिक्चर क्वैलिटी LCD के मुखाबले बहुत अच्छी होती है क्योंकि LED में बीए पैनल या IPS पैनल का इस्तेमाल किया जाता है जो टेक्नोलोजी की स्रेलिटी में सबसे अच्छा माना जाता है बहीं अगली बा तो जो LED होती है, वो LCD के मुकाबले बहुत सिलिम होती है, जो कि मतलब कहीं भी बॉल्स पर अगर हम लगाएं, तो एक attractive look देती है, अब यहाँ पर एक जो और अच्छी quality है, LED की वो यह कि LED LCD के मुकाबले 20-30% light की खपत कम करती है, मतलब LED का power consumption कम है as compared to LCD, अब यहाँ पर जो सब सजार से लेके 6-7 लाग तक इसका price होता है, तो भी यह LED में अगर features जादा है, तो उसकी price range भी भी यह बहुत हाई है, अब यहाँ पर अगर हम बात करने बजन की तो भी यह जो LED है, उसका बजन बहुत कम होता है as compared to LCD, क्योंकि भी यह जो LED है, उसमें modern technology का use हुआ है, तो भी जादा कर सकते हैं, लेकिन अच्छी brightness देखने को मिलेगी आपको LED में, अब भी यह उसकी पैसे भी जादा है, तो अच्छी brightness होगी होगी, अब अगर हम बात करें resolution की, तो LED का resolution बहुत अच्छा होता है as compared to LCD, तो बस इस वीडियो में यही थी कुछ जानकारी, जो हमने आपक साथ में साजागी, अगर आपका कोई सवाल है, suggestion हो तो comment करके जरूर बताएं, भागी वीडियो अच्छी लगी हो तो like करें, share करें और subscribe करके घंटी जरूर बजा दें, ताकि हमारी नहीं वीडियो की notification पहुचें आपके पास सबसे पहले, और वीडियो देखने के लिए धन नेवाद बेरी मच